Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, CLT में, उन सभी क्वेश्चंस को आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। एंड दोस्तों, यह सीरीज नंबर 56 है। एंड दोस्तों, यदि आप इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं और डेली बेसिस पे MCQ लगाना न भूलिएगा। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। तो दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है, सीखना प्रभावित होता है मन द्वारा, आत्मा द्वारा, बुद्धि द्वारा, प्रेरणा द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? तो सीखना मुख्य रूप से आपके अंदर जब किसी चीज को करने की प्रेरणा नहीं मिलेगा तो आप कोई भी चीज सीख नहीं सकते। दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण चीज सीखने में होता है प्रेरणा, मोटिवेशन। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों, प्रेरणा मनोविज्ञान का सबसे महत्वपूर्ण आवश्यक क्षेत्र है। सीखने पर प्रेरणा का बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। सीखने की प्रक्रिया में प्रेरणा के पर्याप्त स्तर से ऊर्जा प्रवाहित होती है। एग्जाम्पल के लिए एक बच्चे को साइकिल चलाना सीखते हुए देखें, वह कई बार नीचे गिरता है और इस प्रक्रिया में उसे खरोंच भी आ जाते हैं, जख्म भी लगते हैं, मगर वह सीखना छोड़ता नहीं है। किस कारण? उसमें प्रेरणा होती है आंतरिक कि हमको सीखना है, सीखना है। हालांकि बुद्धि भी सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाला एक कारक है, बट आपके अंदर प्रेरणा सबसे महत्वपूर्ण कारक है। इसी प्रकार मार्शल ने कहा है कि प्रेरणा यह निश्चित करती है कि लोग कितनी अच्छी तरह से सीख सकते हैं और कितनी देर तक सीख सकते हैं, सीखे, सीखते रहते हैं। सीखने के कार्य में सफलता प्राप्त करने के लिए बालकों को प्रेरणा प्रदान करना आवश्यक है। और प्रेरणा प्रदान करने की निम्नलिखित विधियां हैं। प्रेरणा प्रदान किससे किससे होती है? हमारी रुचि से, सफलता से, प्रतिद्वंदिता, सामूहिक कार्य, प्रशंसा, सामाजिक कार्यों में भाग लेना इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सीखी गई क्रिया का अन्य सामान्य परिस्थितियों में उपयोग किया जाना कहलाता है। यानी आप जो क्रिया सीखे हैं किसी दूसरी परिस्थिति में उसी प्रकार के मिलते जुलते परिस्थितियों में आपने उसका उपयोग किया तो उसको क्या कहते हैं दोस्तों? अधिगम स्थानांतरण। ठीक है, अधिगम स्थानांतरण यानी सीखी गई क्रिया का अन्य सामान्य परिस्थितियों में उपयोग किया जाना अधिगम स्थानांतरण कहलाता है। क्रो एवं क्रो ने कहा है कि सीखने के एक क्षेत्र में प्राप्त होने वाले ज्ञान या कुशलताओं या सोचने, अनुभव करने या कार्य करने की आदतों का सीखने के दूसरे क्षेत्र में उपयोग करना ही प्रायः अधिगम स्थानांतरण कहलाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेनिस में फोर हैंड ड्राइव सीखने पर क्रिया टॉप स्पिन सहित फोर हैंड में रूपांतरित हो जाती है। इस प्रकार के प्रशिक्षण का स्थानांतरण किसका उदाहरण है? तो दोस्तों ये किसमें आता है? तो यह आता है सकारात्मक स्थानांतरण में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेरणा की विधियां हैं। जैसा कि मैं अभी बताई हूँ कि प्रेरणा की कौन कौन सी विधियां हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन दिया है रुचि, सफलता, सामूहिक कार्य, इनमें से सभी। तो दोस्तों प्रेरणा की रुचि भी है, सफलता भी है, सामूहिक कार्य भी है, इन तीनों से प्रेरणा मिलती है कुछ करने के लिए। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रेरणा की तकनीक नहीं है? कौन नहीं है इसमें? पुरस्कार एवं दंड, प्रशंसा एवं निंदा, प्रतियोगिता। दोस्तों इन तीनों से हमें प्रेरणा मिलती है, सभी प्रेरणा प्रदान करने वाली तकनीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, नेक्स्ट है, प्रेरणा के सिद्धांतों में से कौन सा सिद्धांत जीव विज्ञान संबंधी अभिमुखता रखता है? ऑप्शन है ड्राइव सिद्धांत, आवश्यकता सिद्धांत, इंस्टिंक्ट सिद्धांत यानी मूल प्रवृत्ति सिद्धांत, डी है मानवीय सिद्धांत। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, इंस्टिंक्ट सिद्धांत यानी मूल प्रवृत्ति सिद्धांत जो है वो जीव विज्ञान संबंधी अभिमुखता रखता है। यह सिद्धांत सभी प्रेरणा के सिद्धांतों की जड़ है। प्रेरणा के ड्राइव सिद्धांत विचार पर आधारित है कि हम बायोलॉजिकल आवश्यकताओं को संचालित करते हैं, जैसे भोजन, पानी, आवास आदि हमारे शरीर के व्यवहार को आवश्यकताएं संतुलित बनाती है। मानवीय सिद्धांत मानववाद का मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य है जो संपूर्ण व्यक्तित्व का अध्ययन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोहन का कहना है या मानना है कि अभिप्रेरित करने के लिए सही प्रदान आवश्यक है। अभिप्रेरित करने के लिए क्या सही प्रदान करना आवश्यक है? तो दोस्तों किसी भी चीज को करने के लिए किसी को अवसर जब तक नहीं मिलेगा तो वो कैसे किसी चीज को करेगा। यहाँ पे अवसर ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये भी कोहन के अनुसार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षण पद्धति, पाठ्यक्रम, विधि आदि में सुधार करने में मदद करता है। कौन करता है दोस्तों? पर्यवेक्षण की, शिक्षण की, मूल्यांकन की, कैंपिंग।
दोस्तों, जिस भी चीज को आप सीखते हैं, ट्रेनिंग करते हैं, आ, कुछ भी चीज करते हैं, लास्ट में उसका मूल्यांकन किया जाता है कि इसमें क्या कमी रह गई है, कितना प्रोग्रेस किया, कहाँ तक पहुंचा और इसमें क्या-क्या सुधार करने की आवश्यकता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि मूल्यांकन द्वारा ही यानी इवैल्यूएशन द्वारा ही विद्यार्थियों द्वारा सीखे और समझने की क्षमताओं का पता चलता है। अतः इसके आधार पर पाठ्यक्रम विधि में सुधार करके उन्हें विद्यार्थियों के लिए और अधिक सुगम बनाने में सहायता मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेरणा कितने प्रकार की होती है? तो दोस्तों प्रेरणा दो प्रकार की होती है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। कौन कौन सी दो प्रकार? आंतरिक प्रेरणा एंड बाह्य प्रेरणा। प्रेरणा दो प्रकार की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरस्कार एवं दंड सीखने के किस नियम का प्रतिरूप है दोस्तों? यहाँ पे तो आप करेक्ट आंसर टिक कर दिए होंगे दोस्तों। पुरस्कार एवं दंड सीखने के किस नियम का प्रतिरूप है दोस्तों? यहाँ पे प्रभाव का नियम ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों थॉर्नडाइक ने सीखने के तीन नियम दिए हैं, तैयारी का नियम, अभ्यास का नियम एंड प्रभाव का नियम। तैयारी का नियम क्या है कि तैयारी से व्यक्ति ज्यादा तेजी एवं प्रभावी तरीके से सीखता है। इस तैयारी के दृष्टिकोण को माइंडसेट भी कहा जाता है। यानी जो वार्मिंग अप क्रिया है, शरीर को गरमाने का सिद्धांत है Physical Education में, यह नियम तैयारी के नियम के अंतर्गत आता है। दूसरा दिए है इन्होंने अभ्यास का नियम। इसमें क्या होता है कि बार बार दोहराने से प्रक्रिया स्वतः होती रहती है, यानी किसी कार्य को आप बार बार करेंगे तो वो आपके स्वतः हैबिट में आ जाती है। यह नियम बहुत कुछ उपयोग अनुपयोग के अंतर्गत आती है। इसके, इस नियम को उपयोग अनुपयोग का नियम भी कहते हैं। तीसरा है प्रभाव का नियम। थॉर्नडाइक के अनुसार सी-, सीज खीज की बजाय थॉर्नडाइक कहते हैं कि खीज यानी कि अरुचि, किसी में आपका मन नहीं लग रहा है कार्य में, तो खीज की बजाय संतोष सीखने में वृद्धि करता है। इस नियम को संतुष्टि के नियम के नाम से भी जाना जाता है। पुरस्कार एवं दंड भी इसी नियम के अंतर्गत आता है, जिसे सीखने के सभी घटक इसी नियम में अधीन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा सीखने का नियम नहीं है? तैयारी का नियम, प्रभाव का नियम, प्रतिक्रिया का नियम, अभ्यास का नियम। तो यहाँ पे कौन नहीं है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी प्रतिक्रिया का नियम सीखने का नियम नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, थॉर्नडाइक ने परीक्षणों के आधार पर कितने प्रकार के सीखने के नियमों का प्रतिपादन किया है दोस्तों? तो तीन प्रकार के। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। कौन कौन से तीन प्रकार के? तैयारी का नियम, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, थॉर्नडाइक ने किस पर प्रयोग कर सीखने के ट्रायल और एरर सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो किस पे प्रयोग किया? छोटे जानवरों पर, ठीक है, छोटे जानवरों पर, कुत्ते और बिल्लियों आदि पर स्वयं द्वारा विकसित किए गए पजल बॉक्सों के माध्यम से अनुप्रयोग करके सीखने के ट्रायल एंड एरर सिद्धांत का इन्होंने प्रतिपादन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभ्यास का नियम को और किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? जैसा कि आप सबको पता है, इसे कहते हैं उपयोग और अनुपयोग का नियम भी इन्हें कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। यानी दोस्तों अभ्यास का नियम, जितना आप अभ्यास करेंगे उतना ही आप उस चीज में पारंगत होते जाएंगे। जैसा कि कहा भी गया है, practice makes a man perfect, यानी कि करत करत अभ्यास के जन्मति हो सुजान, ऐसा कहावत प्रचलित है जिस पर यह सिद्धांत आधारित है। यानी बार बार किसी चीज को दोहराने पर वह प्रक्रिया स्वतः होती रहती है। यह नियम उपयोग अनुपयोग भी कहा जाता है। इस नियम को प्रयास त्रुटि के नियम के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इस नियम को थॉर्नडाइक ने बनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? जैसा कि आप सबको पता है, थॉर्नडाइक के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभ्यास के नियम का आविष्कार किसने किया? तो इसको भी दिया है थॉर्नडाइक ने। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से सीखने के नियम को कहा जाता है उपयोग और अनुपयोग का नियम? दोस्तों बार बार उसी प्रकार के क्वेश्चंस चेंज कर करके रिपीट हो रहे हैं हर बार। तो कौन सीखने के किस नियम को कहा जाता है उपयोग अनुपयोग का नियम? तो अभ्यास के नियम को ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत यानी स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी, इसे एसआर का थ्योरी भी बोला जाता है, कि प्रवर्तक कौन माने जाते हैं दोस्तों? तो Thorndike. Option number B correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गहन अध्ययन का थॉर्नडाइक नियम है। गहन अध्ययन का थॉर्नडाइक नियम है। तो दोस्तों यह प्रभाव का नियम है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों सीखने के नियमों तथा सिद्धांतों की परिभाषा थॉर्नडाइक ने दी है। तीनों नियमों को थॉर्नडाइक के प्रभाव का नियम गहन अध्ययन से संबंधित है। प्रभाव से अभिप्राय किसी क्रियाकलाप के परिणाम स्वरूप प्रभाव से है। जो क्रियाकलाप खुशी या संतोष की भावना से किया के साथ किया जाए तो उसे अधिक जल्दी और अधिक आसानी से सीखा जा सकता है, बजाय किसी अरुचिकर क्रियाकलाप को सीखने की गति संतुष्टि पर निर्भर करती है।
यानी दोस्तों जिसमें आपकी रुचि होगी, संतोष मिलता है जिसको करने से, आप उसको जल्दी से सीख सकते हैं। जिसमें आपकी रुचि ही नहीं होगी, कोई संतोष नहीं मिल रहा है, कोई संतुष्टि नहीं मिल रहा है, तो उसको आप जल्दी से नहीं सीख सकते। यानी बच्चे जो है वो रुचिकर, रुचिपरक अनुभवों को पसंद करते हैं। इसी पुरस्कार एवं दंड भी इसी नियम पर आधारित होते हैं एवं सीखने के सभी घटक इसी नियम के अधीन हैं। इसलिए थॉर्नडाइक का यह मुख्य नियम मानाता है। इसलिए थॉर्नडाइक के अभ्यास नियम तथा तत्परता का नियम भी प्रतिपादित। थॉर्नडाइक ने तीन नियम प्रतिपादित किए, कौन से? तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम एंड प्रभाव का नियम। ठीक है, और प्रभाव का नियम को क्या कहते हैं? गहन अध्ययन का नियम भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम सीखने के सिद्धांतों की खोज किसने की? तो सर्वप्रथम सीखने के सिद्धांत की खोज किया था थॉर्नडाइक ने। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयोगवाद का शिक्षा के क्षेत्र में किसने प्रयोग किया? तो दोस्तों इसको प्रयोग किया है प्रयोगवाद का शिक्षा के क्षेत्र में जॉन डीवी ने। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और जॉन डीवी कहाँ के थे दोस्तों? यह अमेरिका के प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री, दार्शनिक एवं मनोवैज्ञानिक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा के किस दर्शन को प्रयोगवाद की संज्ञा दी जाती है? तो दोस्तों किसको शारीरिक शिक्षा में किस दर्शन को प्रयोगवाद की संज्ञा दी जाती है? तो उपयोगितावाद को। इसको प्राग्मेटिज्म, एक्सपेरिमेंटेशन एंड इंस्ट्रूमेंटेशन मेंटलिज्म भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा दर्शन अनुभव को जीवन व सफलता की कुंजी मानता है? तो दोस्तों कौन सा दर्शन मानता है अनुभव को जीवन व सफलता की कुंजी? उपयोगितावाद, यानी एक्सपीरियंस को वो सफलता, जीवन और सफलता की कुंजी मानता है। ठीक है, उपयोगितावाद यानी कि प्रयोगवाद। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। सभी क्वेश्चन दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वही क्वेश्चन बार-बार रिपीट होते हैं, बस क्वेश्चन को चेंज किया जाता है, इसलिए हर सेशन को, हर सीरीज को आप देखना न भूलिएगा। और सभी वीडियो जो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, एकदम सिलेबस के अकॉर्डिंग उसको बनाया गया है दोस्तों, आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों जितने भी टॉपिक अभी बचे हुए हैं सिलेबस में, उन सभी को मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा करती रहूंगी। बस आप मेरे चैनल पे कंटिन्यू बने रहिए दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। और पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।